हेलो दोस्तों नमस्कार हमारी यूटूब चैनल कुमारी पाइरिंग हाउस पर आप सभी काहँ पिर से स्वागत करते हैं आज हम आप सबों को बताने वाले हैं प्राटे फैन पर आने वाली प्रॉब्लम को कैसे आप इजली तरीके से सॉल्व करेंगे तो आए वीडियो को सब्सक्राइब और अनलाइक ज़िए करना ताहिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं हाद दोस्तों जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं हमारे पास फराटे फैन पांच पत्ति वाला ये फैन मेरा खराब हो चुका है जो कि आज हम इसे रिपाइर करके आप सबों को हम दिख पाइर करके आर रनिंग के साथ दिखाने वाले हैं दोस्तों वीडियो पर बने रहें इसे चेक करने के लिए सबसे पहले लगे हुए टिप्स सबको हम खोलना है दोस्तों और इसका क्या दिकत है उसे भी हमीं चेक करना है हम लगे हुए टिप्स को हम खोल लिए हैं अब इसे 220 बोल्ट की करंट से हमें सीरिज में देना है एक बल्ब पकी साथा से यहां मेरा यहां लाइन करंट सही है मेरा आप देख पार है यह एक लीड मेरा यह सही है और दूसरा यह बुलुबला जो है लीड यह मेरा कटा हुआ है ताइए हम इस से हम हटा लेते हैं हटाने के बाद भी फिर से एक बारज चेक करते हं से फिर से line कनेक्ट करते हैं कि और आप देख पा । यह जो मेरा है लेड यह मेरा कटा रहरा है तरह हमिसे इस को जोड़ने के लिए सबसे पहले हमें पंखा का जितने भी नटी स्कूरूप लगे हुए हैं इस सब को हमें खोलना है दोस्तों तब ये लीड मेरा जो है पुरी तरह से ठीक हो पाएगा तो आये हम सबसे पहले खोल लेते हैं दोस्तों इसके जितने वायर है सब इस तरह से हम खोलेंगे और इसका जाली में लगा हुआ जितना इस गुरूब है इसे भी निकालना है इस पत्ति को भी खोलना है दोस्तों पीछे का भी ढकन को हमें इस तरह से खोलना है यह थोड़ी साब्धानी पूर्वक से करना है दोस्तों यह पीछे का साइट का जो पार्ट से है इसे भी निकालना है इस तरह से निकाल लेंगे हम और आप जो है मेरा अब यह पूरी तरह से खुल चुका है मेरा यहां हमें चार लेक देखने को मिलेगा दोस्तों इस चारों लेक पर यहां हमें कुछ फॉल्ड नजर आ रहा है दोस्तों आप देख पा रहे हैं इस जगह मेरा एक वायर टूटा हुआ है इस जगह जिसकी वज़े से यह मेरा बुलू वायर पर क्रेंट सो नहीं हो रहा है ताई हम इसे जोड के देख लेते हैं दोस्तों इसे इस तरह बिलेट की साहिता से हमें छिलना है सबसे पहले और छिलने के बाद इस तरह से हम उसे जोड चुके हैं दोस्तों अब फिर से एक बार हम स्रीज में लगा के देख लेते हैं यह लाल के थट सही है और यह रनिंग पॉंट है दोस्तों यह वायर टूटा था जिसकी वज़े से यह मेरा एक लिट काम नहीं कर रहा था अब देख पा रहें यह रेड रेड वायर और बुलू वायर दोनों में में मेरा क्रेंट सो हो रहा है यह पंखा मेरा पुरी तरह से किलियर हो चुका है दोस्तों यह से ही आप अपने घर पर भी रिपैर कर सकते हैं बल्ब की साहिता से आप सीरीज में लगाएंगे तो इस तरह से आप कटे हुए लीट को भी जोड़ सकेंगे दोस्तों बहुत ही आसानी है यह अब आईए हम इसे फटा फट सेट कर लेते हैं दोस्तों इससे अच्छी तरीके से हमें सेट करना है फिर से साथधानी पूरवक से इस तरह से सेट कर लेना चाहिए क्योंकि अगर अच्छी तरीके से सेट नहीं कर पाएंगे तो हमारे जो यह मोटर की स्पीठ है वो घट सकती है दोस्तों तो इस तरह से हम स्रीज में लगा चुके हैं अब यह जो मेरा है इसे फिर से जिस तरह था वैसे ही हमें कि स्टेब बाई स्टेब जोड़ लेना चाहिए इस तरह से दिमी तरीके से आप इस तरह से साब्धानी पूर्वक से जोड़ना है हमें और जितने भी टीप्स लगे हुए थे फिर से इस तरह से लगा देना है नहीं कहीं भी बोडी सोट या आर्थिंग सोट हो सकता है इस तरह से फिर से रिपीट कर देंगे हम इसमें भी लगा देंगे और लगाने के बाद हम रिपीट लगा देंगे हाथ दोस्तो अगर हमारे वीडियो आप सबों को पसंद आएगी तो हमारे चनल को सस्क्राइब करना और लाइक करना और अगर हमारे वीडियो आप सबों को पसंद ना आए तो आप हमारे चनल को सिधे ही जाके अनसस्क्राइब करना क्योंकि मैं एसे ही latest video आप सबों के लिए हम रोज लाते रहेंगे दोस्तों हाँ दोस्तों आप देख पारें ये फैन मेरा पूरी तरह से work कर रहा है दोस्तों ये पूरी तरह से मेरा clear हो चुका है दोस्तों एसे ही मज़ेदार video हमारे चैनल पर देखने को रोज मिल सकता है दो तो अगर हमारे चैनल पर जो नए है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना क्योंकि ऐसे ही related video हम आप सबों के लिए रोज लाते रहेंगे इसी के साथ मिलते हैं यज वित कर Hok시에 चैनल को नियूर क्यांई sex बखस्ता है चैनल मिल सकता है को खुँशहारा है जिकली सबस्ता है को जवते चारा का जवते बेल विए नह को थेती मेंगे और बदते हैंगेगे बदत्रूब्स मेंज़र आ कृदार